स्वागत है आप सभी लोगों का मेरे चैनल science to technology में। मैं anupamvipul आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आज के शो science Thursday में। आज हम लोग बात करेंगे एक टॉपिक के बारे में जिसमें काफ़ी रिक्वेस्ट आया है, BLDC Ceiling Fan के बारे में। और इसके बारे में मैं इसलिए बात कर सकता हूं क्योंकि मैंने ये खरीद लिया है, अपने पैसे से खरीदा है, मुझे गिफ्ट विफ्ट नहीं मिला है, मुझे खरीद के अपने से कर रहा हूँ। तो ये रिव्यू और जो अंडरस्टैंडिंग है इसका वो ऑनेस्ट आपको मिलने वाला है। तो आइए समझते हैं। तो सबसे पहले नॉर्मल सीलिंग फ़ैन के बारे में आपको ये समझना होगा कि ये मस्ट हैव होम अप्लायंस के तौर पे आता है, यानी कि आप शायद ही किसी का घर देखें जैसे बल्ब ना हो वैसे ही करके सीलिंग फ़ैन, एसी के बिना आपको घर मिल जाएगा, सीलिंग फ़ैन के बिना घर नहीं मिलने वाला। तो इससे फ़र्क ये पड़ता है ना कि अगर आप पूरे प्लेनेट का देखते हैं कि सीलिंग फ़ैन कितना बिजली खाता है, वो बहुत बड़ा हिस्सा खाता है। एक सीलिंग फ़ैन नहीं खाता, लेकिन इतने ज़्यादा सीलिंग फ़ैन हमारे लाइफ में हो गए हैं कि वो बहुत ऊर्जा खाता है। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट हिस्सा है जिसपे अगर एफिशिएंसी बढ़ाई जाती है तो काफ़ी फ़ायदा होने वाला है। दूसरा, जो आप सीलिंग फ़ैन देख रहे हैं ये लगभग 100 साल छूने पे है, तो ये टाइम टेस्टेड technology के तौर पे माना जाता है, यानी कि हमको पता है ये कैसे बनता है, आपके रोड के बगल में रहने वाला आदमी को भी पता है ये कैसे चलता है और रिपेयर कैसे किया जाता है। ये एक टाइम मतलब एक होता है ना, मैंने प्रूफ कर लिया भाई, मैं 75-100 साल से चल रहा हूँ, मैं प्रूफ कर चुका हूँ कैसे बनाया जाता है, कैसे मेंटेन किया जाता है, कैसे रिपेयर किया जाता है, हो चुका है। और ये टेक्निकली अगर समझना चाहते हैं तो single phase AC induction motor है, यानी कि एसी पे चलेगा और एक फेज होता है इसमें, एक आ, मतलब सेकंड फेज में फेज डिले किया जाता है ताकि रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड बने, जिसपे कैपेसिटर का इस्तेमाल करते हैं। और टेक्निकली अगर आप देखेंगे इसमें है क्या, तो सिर्फ दो चीज़ें हैं, आपको कैपेसिटर चाहिए और कॉइल्स चाहिए, और कुछ होता ही नहीं। जनरली कैपेसिटर मतलब उड़ते रहता है हर कुछ साल में और उतना महंगा पड़ता नहीं है, इसलिए लोग कैपेसिटर बदलते हैं। मतलब कैपेसिटर तो एक तो समझिए खपत होता है कि हर 4-5 साल में खपत होगा, और कॉइल कभी कभार अगर वोल्टेज बहुत गंदा आने लगा आपके घर में तो कॉइल उड़ता है कभी कभी। तो समझिए टाइम टेस्टेड technology और एक महत्वपूर्ण हिस्सा है हमारे ज़िंदगी का। अब बात करते हैं टाइम टेस्टेड है तो इसमें समस्या क्या है भैया? समस्या ये है कि बहुत ज़्यादा एफिशिएंट नहीं है, यानी कि बेस्ट के सिनेरियो में अगर आप एक नॉर्मल सीलिंग फ़ैन खरीदते हैं जो आपको हज़ार रुपये के अंदर मिलता है, वो जनरली 75% तक ही इफिशिएंट होता है, यानी कि उसमें अगर आप 100 वाट डालते हैं तो 75 का, 75 वाट का रोटेशनल टॉर्क आपके ब्लेड पे जा रहा है। ये 25% सीधा गटक जाता है वेस्ट के तौर पर। और आप समझना चाहेंगे इसमें वेस्ट का, जब इसमें ब्रश व्रश नहीं है जैसे डीसी मोटर में होता है, तो इसमें क्या है जो वेस्ट कर रहा है, इसमें मैग्नेटिक स्लिप होता है, यानी कि जो फ्रीक्वेंसी का जो रोटेशन है उससे पीछे चलता रहता है, जो इंडक्शन प्लेट जो मतलब रोटर जो है थोड़ा पीछे चलता है, स्लिप जो है उस कारण से वेस्टेज बहुत होता है। तो BLDC से हम लोग इसको इसीलिए रिप्लेस करना चाहते हैं कि BLDC 90% एफिशिएंसी तक आराम से पहुंच जाता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। और जिस कारण से मैंने ये खरीदा वो कारण ये था कि आ, हम लोग का इंडक्शन फ़ैन जो है सब चीज़ अच्छा है, लेकिन इसको स्क्वायर स्क्वायर वेव एकदम नहीं पसंद है। अब आप बोलेंगे एसी तो साइनोसॉइडल होता है, मतलब एकदम स्मूथ आता है, वो जब तक आपका इन्वर्टर बहुत महंगा है तभी तक वैसा होगा। जनरली आम लोगों की ज़िंदगी में आम इन्वर्टर जो कि बहुत महंगा ना हो वो स्क्वायर वेव देता है। और इसका टेस्ट करने के लिए आप सिंपल ऐसे कर रहे हैं, अगर आपका लाइन है, पंखा आवाज़ नहीं कर रहा है और लाइन जाते ही आवाज़ करने लगे, यानी आपका इन्वर्टर स्क्वायर वेव है। इन्वर्टर में ये प्रॉब्लम है, लेकिन बात है कि अब हर कोई करोड़पति नहीं होता कि अरे स्क्वायर वेव बदलो, इस साइन वेव ले लो, इतना पैसा मेरे पास रहता मैं तो ऑनलाइन लेके बैठा रहता, लेकिन उतना पैसा नहीं है। तो स्क्वायर वेव में ये सब पंखा रो देता है। तो और आजकल हर कोई 5 स्टार के पीछे भागने की कोशिश कर रहा है, तो इस कारण से एक नया मार्केट में समझिए एक वॉइड बन गया कि कुछ नया डाला जाए। और मेरा कारण वही था कि मेरा जो पुराना पंखा था बहुत गंदा आवाज़ करता था वो इन्वर्टर पे चलने पे, और अगर उसको स्लो स्पीड पर चलाए तो कान खराब कर देता था। तो अब बात करते हैं BLDC कैसे चलता है। BLDC में टेक्निकली क्या हो रहा है। BLDC में पहले एसी को लिया जाता है, फिर उसे डीसी में बदला जाता है। तो जो भी आपका एसी है वो शांति से एक समझिए टंकी में गया, टंकी में डीसी बन गया। अब उस टंकी से 3 फेज एसी निकलता है। अगर आप BLDC मोटर की वाइंडिंग देखें उसमें हमेशा 3 कॉइल्स आपको मिलेगा, और उसको अगर आप ऑसिलोस्कोप से देखते हैं तो आपको 3 फेज एसी जैसा दिखेगा। ज़रूरी नहीं है कि साइनसॉइडल जैसा हो, कुछ कुछ केस में स्टेप दिख सकता है, कुछ कुछ केसेस में आपको जैगेड दिख सकता है, डिपेंड करता है मतलब किस तरह का ड्राइवर है। लेकिन होता यही है कि मतलब एसी आता है उसे डीसी में बदला जाता है, फिर डीसी को एक इन्वर्टर सर्किट का इस्तेमाल करके 3 फेज एसी में बदला जाता है, और इसी से आपका मोटर चलता है। अब फिर मोटर का स्पीड कम बेसी करने के लिए हिसाब ये किया जाता है फ्रीक्वेंसी को कंट्रोल करना, मतलब ये कितने हर्ट्स पे चल रहा है उस पर मतलब फ़र्क पड़ेगा कि आपका पंखा का आरपीएम कितना है। तो कुछ कुछ केसेस में ऐसा भी किया जा सकता है कि एकदम स्मूथ कंट्रोल है, कि मतलब एकदम धीरे धीरे चल रहा है, ऐसे बहुत तेज तक, मतलब एकदम स्मूथ फ्रीक्वेंसी कंट्रोल है। कुछ कुछ केसेस में सर्किट को आसान बनाने के लिए कैसा कहते हैं भैया सर्किट नंबर 1 चलाओ तो वो मतलब समझिए 50 हर्ट्स दे रहा है, सर्किट नंबर 2 चलाओ 60 हर्ट्स दे रहा है, 70 हर्ट्स दे रहा है, ऐसे ऐसे करके आप कर सकते हैं। तो ये इंजीनियरिंग पर, इसलिए आप कभी खोल के देखेंगे आपको लगेगा कि यार घूम फिर के तो लग रहा है सीधा सीधा इन्वर्टर जैसा सर्किट है, या घुमा फिरा के ये इन्वर्टर ही। तो BLDC बस इसीलिए इतना इंपॉर्टेंट है इस चीज़ में, क्योंकि वो पहली बात एसी को लेकर शांति से डीसी में बदल देता है, डीसी को फिर एसी बनाता है, और वो उसमें स्लिप नहीं होता, यानी मैग्नेटिक फील्ड जहाँ पे वहीं पे मैग्नेट रहता है, तो इस कारण से स्लिप नहीं होता, इफिशियंसी बढ़ जाती है। अब ब्रश व्रश तो कुछ है नहीं घिसने वाला। अब बात करते हैं इसका फ़ायदा क्या है। तो कंपनी के नज़र से इसका सबसे बड़ा फ़ायदा होता है कि इसका स्टेटर बनाना बहुत आसान पड़ता है। आप देखते होंगे नॉर्मल पंखे में जैसे दो स्टेटर होते हैं, मतलब एक तो स्टेटर होता है जो कैपेसिटर से जुड़ा होता है, एक होता है नॉर्मल रनिंग स्टेटर। तो इसकी मैन्युफैक्चरिंग महंगी पड़ती है। अगर आप कहेंगे कि BLDC तो और महंगा होना चाहिए क्योंकि उसमें स्टेटर भी है और परमानेंट मैग्नेट भी डालना है, ये बात एकदम सही है। लेकिन अगर आप कंपनी से पूछेंगे दोनों का दाम कितना पड़ रहा है, कंपनी के नज़र से, हमें, हमें नहीं, तो कंपनी से पूछेगा तो दोनों का घुमा फिरा के दाम सेम आता है। क्यों? क्योंकि इसके लिए मशीन बहुत महंगी लगती है जो इसको दो तरह की वाइंडिंग कर सके। इसका वाइंडिंग में मशीन में दाम बच जाता है, उतना पैसा में आप आराम से ये कर सकते हैं, क्या बोलते हैं, परमानेंट मैग्नेट खरीद सकते हैं। तो सिंपली घुमा फिरा के मतलब कंपनी की नज़र से देखें तो दोनों सेम है, और अगर टेक इंजीनियरिंग के पॉइंट से देखें तो ये ज़्यादा सिंपल पड़ता है, क्योंकि दो आ, मतलब समझिए कौन ये नहीं रहता है, मतलब कोएक्सियल सिस्टम नहीं रहता है। तो ये हो गया। और जिस कारण से मैंने खरीदा कि इसे स्क्वायर वेव से कोई लेना देना नहीं है, क्योंकि स्क्वायर वेव आएगा वो सीधे उसे डीसी में बदल देगा, उसको फ़र्क नहीं पड़ता।
मतलब नहीं होता कि आप 220 वोल्ट का डीसी दे दें उसमें, वो बना है कि एसी को लेगा उसे डीसी में बदलेगा। अब वो स्क्वायर वेव आ रहा है, साइन वेव आ रहा है, वो सब संभाल लेता है। तो जनरली एग्जांपल देखेंगे कि बहुत अच्छे अच्छे पंखे, जैसे मैंने क्रैम्पटन का लिया, उसमें रेटिंग है कि 90 वोल्ट से 300 वोल्ट तक ये आराम से हैंडल कर सकता है। और इस पर ऐसा नहीं होगा कि 300 वोल्ट आया तो पंखा एकदम हड़बड़ा आने के उड़ने लगे, क्योंकि फ्रीक्वेंसी कंट्रोल आईसी कर रहा है, वो अपना आराम से करेगा। टंकी बस उसका ज़्यादा फुल होने लगे और कुछ नहीं होने वाला। तो और ये समझिए कि इसका पावर फैक्टर भी बहुत अच्छा आपको मिल सकता है अगर आप ध्यान से खरीदते हैं। क्रैम्पटन का लेने में दो कारण था, उसमें मेड इन India था, दूसरा इसका पावर फैक्टर इसके बॉक्स पे लिखा था, यानी कि पावर फैक्टर कंपनी को पता है कि क्या होता है और अच्छे से इंजीनियर ने बनाया। इसका वेबसाइट पे लिखा हुआ पावर फैक्टर पॉइंट नाइन एट है, जो कि बहुत अच्छा है। वन हो जाए तब तो बम बम हो जाए, लेकिन वन इंडक्टिव लोड में ले जाना बहुत मुश्किल होता है। तो PROS इसका वही है। और एनर्जी इफिशियंसी का ट्रांसलेशन ये होता है कि अगर आपके घर में चार पंखे लगे हैं, चारों पंखों को बदल दें और चारों पंखों को आप इससे बदल देते हैं BLDC से, आपको एक से दो साल के अंदर जितना पैसा आपको लगा था वो पंखा बदलने में, उतना रिकवर हो जाएगा। तो इसीलिए इसके पीछे लोग जाते हैं। और खास करके जहाँ पे पंखा दिन भर चलता है, जैसे आपका कोई हॉलीडे होम हो या कुछ भी ऐसा जगह हो जहाँ पंखा आपका चलना ही है, बंद कभी कभार होता है, वहाँ पे इस तरह का आ, मतलब इक्विपमेंट लगाना बहुत फ़ायदेमंद होता है, क्योंकि आपका पैंतीस वाट पर घंटे खा रहा है, आपको उतना फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन मतलब अरे क्या थोड़ा सा तो बिजली बचता है, लेकिन बात है थोड़ा सा बिजली आपका पर घंटा बचे जा रहा है, पर घंटा जो आपका यूनिट कंजम्पशन है वो थोड़ा सा कम हो रहा है, थोड़ा सा कम हो रहा है, हर दिन थोड़ा सा और कम हो रहा है, देखते देखते पाइल अप हो जाता है, महीने में ऐड होने लगता है। तो कंपनी तो थोड़ा भावना में बह जाती है कि हम छः हज़ार रुपया बचा देंगे आपका, मतलब साल भर में, लेकिन उसके लिए चार पंखा चाहिए, चार पंखा का दाम थोड़ा ज़्यादा पड़ेगा। लेकिन हाँ, अगर लॉन्ग टर्म में देखते हैं, मतलब ये, ये सब पंखे की लाइफ आप मान के चलिए पाँच से दस साल मान के चलते हैं, पाँच मानते हैं, तो आपको हर हालत में लगाने पर बिजली बचेगा, इन्वर्टर ज़्यादा देर चलेगा, दिमाग नहीं खराब होगा आवाज़ से, और आपका पैसा भी बचेगा। तो फ़ायदे हैं इस, इसीलिए लोग इस पर कूद रहे हैं। अब बात करते हैं भविष्य में क्या होने वाला है इसमें। तो हिसाब ये समझिए कि BLDC के पास एक सबसे बड़ा प्रॉब्लम है कि ये टेस्टेड नहीं है। जैसे कि मैंने ये अमेज़न से लिया, इसका एक सीधा कारण है कि अगर ये तीस दिन के अंदर बूम होता है मैं अमेज़न को वापस पकड़ा दूंगा। तो ये एक थोड़ा बात है, क्योंकि इंडक्शन मोटर सालों साल से टेस्ट हो चुका है, दशकों से टेस्ट हो चुका है, आपके घर में हो सकता है कोई पंखा जो दस पंद्रह साल से चल रहा हो। तो BLDC उतना पुराना है ये नहीं है सीलिंग फ़ैन के हिसाब से कि जो मैं बोल पाऊँ कि ये उतना साल चलेगा कि नहीं चलेगा। तो अभी अगर आपको कोई कहता है अरे ये लंबा चलेगा, समय तो बीता ही नहीं, तो कहाँ से आप बोल सकते हैं लंबा चलेगा। फिर इसका दूसरा एक बात होता है आफ्टर सेल सपोर्ट, यानी कि ये फ़ैन कभी ना कभी तो बिगड़ ही सकता है, उस टाइम क्या करेंगे। तो जैसे एग्जांपल के तौर पे देखिए, सब कंपनी का फाइव ईयर वारंटी दे रहा है। मैंने सुपर फैन का इसीलिए नहीं लिया, दाम भी ज़्यादा था और प्लस मैंने उस कंपनी का कहीं कुछ देखा नहीं। क्रैम्पटन का तो मुझे पता है सर्विस सेंटर कहाँ है, कैसे जुगाड़ है। तो थोड़ा सा एक वो भी होता है कि खरीदने के बाद क्या करेंगे। हमेशा तो मैं अमेजॉन थर्टी डे डिलीवरी पे तो भरोसा नहीं रखूँगा ना, थर्टी डे के बाद क्या होगा, पता चला थर्टी वन डे पे उड़ गया पंखा, उसके बाद ले सिर पीटो। और मुझे ये क्रैम्पटन में एक डिज़ाइन डिसीजन में मुझे एक चीज़ अच्छा लगा कि बहुत सारे फ़ैन में आप देखेंगे तो ड्राइवर सर्किट जो है डीसी, मतलब ये जो एसी को डीसी में बदल के उससे थ्री वेव बनाता है, वो पंखा के अंदर दिया रहता है, अच्छा दिखता है, लेकिन साइड इफेक्ट होता है कि अगर कभी भी बिगड़ा, जो कि यही बिगड़ता है, सबसे नाजुक चीज़ यही है, यही बिगड़ता है, तो इसको पूरा पंखा खोलना पड़ता है तब जाके ये रिप्लेस किया जा सकता है। वहीं क्रैम्पटन के डिज़ाइन में पंखा का ये है कि ऊपर लगा हुआ है, तो इसका फ़ायदा ये होता है कि जब भी कोई मिस्त्री आएगा उसको चेक करना है कि भैया अंदर कॉइल जिंदा है कि ये ड्राइवर मरा है, यहाँ पे आराम से मल्टीमीटर डाल के वो चेक कर सकता है, उसको खोलने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, वो पंखा सील छत पे ही लगा रहेगा, उसको उतारने की भी जरूरत नहीं, चेक करके तुरंत बता देगा भैया कॉइल उड़ा है कि ड्राइवर उड़ा है, और वो तुरंत रिप्लेस कर सकता है उस कंपोनेंट को। तो डिज़ाइन के मामले में मुझे ये एक चीज़ अच्छा लगा क्रैम्पटन के मैन्युफैक्चरिंग में कि मतलब ऐसा नहीं है कि सिर्फ बना दो और उस मतलब उसको रिपेयर करना सर्विसिंग करना, क्योंकि आप भले बोलो अरे इसमें कुछ नहीं बिगड़ना चाहिए, ऐसा कभी नहीं होता है। और India में बिजली बहुत गंदा आता है, मेरे घर में लिख के मतलब आप लोगों को मैं दिखा सकता हूँ, मेरा जितना स्टेबलाइजर सब रो देता है भैया, ओवर वोल्टेज हो जाता है, एक फेज शॉर्ट होता है उसका वोल्टेज दोनों में डिवाइड होता है, पता नहीं है होता कैसे है, और एक फेज में लाइन नहीं रहेगा, दो फेज में तीन तीन सौ वोल्ट आता है, ये रेगुलर होता है। तो ये ड्राइवर का भी तो लिमिट है ना, तीन सौ साढ़े तीन सौ आने लगेगा तो ये ड्राइवर भी बोलेगा भाई बच्चे की जान लोगे क्या। तो ड्राइवर ऐसा चीज़ है जो सबसे नाजुक है, लेकिन अगर उसे ऐसा बनाया जाए कि आराम से आप उसको एक तुरंत चेक कर ले कि कॉइल उड़ा है कि ड्राइवर उड़ा है, दूसरा तुरंत ऐसा बनाया रहे कि रिप्लेस कर दिया, जैसे कैपेसिटर बोल रहा हूँ, पंखे में कैपेसिटर खपत होता है आपका, आराम से हो सकता है कोई कोई कैपेसिटर अरे लगाए थे पाँच छः साल में उड़ता है, या कुछ कुछ होता है अरे कभी उड़ा ही नहीं, ऐसा भी हो सकता है, लेकिन जनरली उसे ऐसा बनाया जाता है कि आप उड़े तुरंत बदल दो। तो मुझे ये डिज़ाइन क्रैम्पटन का काफ़ी अच्छा लगा, मेड इन India तो था ही। तो यही समझिए कि अभी भी सबसे बड़ा रिस्क जो है कि मैंने इसे जब Telegram Group में अपने शेयर किया था तो हिसाब वही था कि लोगों का कहना था इस कैपिटल कॉस्ट यार थोड़ा तगड़म है कि मैंने तीन हज़ार रुपये दिया है इसका, मैंने ब्राउन वाला लिया, वाइट वाले का दाम थोड़ा ज़्यादा था, मैंने बोला भैया तीन सौ रुपये मुझे बहुत प्यारा है, मुझे ब्राउन पंखा दे दो, तो ब्राउन वाला लिया। तो हिसाब यही है कि अभी इसका कैपिटल कॉस्ट उस जगह पे नहीं है जहाँ पे मैं हर किसी को बोल दूँ सीलिंग फ़ैन की जगह यही ले लो, BLDC ceiling fan ले लो, ऐसा नहीं, आपको तीन गुना ज़्यादा देना पड़ेगा। लेकिन अगर आप अपने इन्वर्टर की आवाज़ से परेशान हैं और आपका पंखा उड़ चुका है, जो मेरे केस में हो चुका था, पंखा उड़ चुका था, लेना ही था नया पंखा, तो इसीलिए इस पर खर्च किए। और उसका टेस्टिंग तो हो चुका है कि भैया लाइन जाता है हम लोग को पता नहीं चलता है, पंखा ऑन नहीं करने लगता है, हम लोग बहुत खुश हैं। और प्लस पंखा का स्पीड के, भी बहुत अच्छा है, फ्लो रेट भी काफ़ी अच्छा रहा क्रैम्पटन का ये मॉडल का, और मैंने अमेज़न पे नीचे दे दिया है आप लोग को, अगर आपको खरीदने की इच्छा है देख सकते हैं, चाहे तो क्लिक करके आप कुछ और भी खरीदेंगे तो भी मेरा ही भला होगा उससे, तो वो समझिए। और रिमोट भी काफ़ी सिंपल दिया है, एक्स्ट्रा एलईडी उलईडी नहीं है, सिंपल रिमोट है। और रिमोट के लिए भी बहुत अच्छा लगा कि इन्होंने आ, मतलब एक्स्ट्रा नहीं, एक्स्ट्रा डोंगल आपको बाहर से लगाना पड़ेगा। काफ़ी मैं खुश हूँ अभी तक। और इन्वर्टर पे जो मतलब कम स्पीड पे भी इन्वर्टर में आवाज़ नहीं करता, जो कि बहुत ज़रूरी है। तो इसीलिए देखिए आने वाले टाइम में क्या होता है, क्योंकि लॉन्जिविटी समय के बाद ही पता चलेगा, क्योंकि परमानेंट मैग्नेट अपना पावर धीरे धीरे लूज़ करता है। तो ऐसा तो आराम से हो सकता है कि पंद्रह बीस साल तक तो पता नहीं चले, लेकिन उसके बाद क्या होगा। और आफ्टर सेल सपोर्ट, क्योंकि ये प्रोडक्ट्स ही नए हैं तो अभी उतना समय ही नहीं बीता है कि हम लोग बोल सकें नहीं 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 ये आराम से बनता है फिर रिपेयर होता है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो देखिए मुझे तो क्रैम्पटन पे थोड़ा सा भरोसा किए, रिस्क लिए, अपना पैसा लगा तो दिए। अब देखिए कुछ साल बाद पता चलेंगे कि चला कि नहीं चला।
तो ये था मेरा presentation BLDC ceiling fan के बारे में। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगा, कुछ सीखने को मिला, कुछ समझ में आया। अगर ऐसा है लाइक कर दे, दोस्तों शेयर कर दे, उससे मेरा काफ़ी भला होगा। नहीं अच्छा लगा, नहीं पसंद आए, कोई बात नहीं, आप डिसलाइक कर सकते हैं। मैं कहूँगा डिसलाइक दो बार दबाएं, उसे मुझे चलेगा कितना नापसंद हुआ है। मैं आपसे कहूँगा कि कमेंट लेके मैं हर कमेंट जवाब देने की कोशिश करता हूँ। आपसे कहूँगा सब्सक्राइब कीजिए, बेल दबाइए अगर आप फ्री हैं तो। आपने मेरा वीडियो देखा, जानकर मुझे बहुत खुशी हुई। धन्यवाद।